बिसमिल्ला इर्माल इर्राहिम, असलाम अलेकम, मेरा नाम है माजश शहाब, एंड मेरा चैनल का नीम है VEZ Learning, आज की इस टिटोरियल में हम लोग डिसकेशन स्टार्ट करेंगे, मोबाइल प्रोग्रामिंग की यूजिंग एंड्रोइड, इसकी काफी रिक्वेस्ट आ रही थ है, this one is our simple course outline regarding android, so पहले हम डिसकेश करेंगे, what is android, then softwares जोके हमें required हैं android के लिए, कैसे downloading करनी है, कैसे installation करनी है, और वो सारे procedures को आज हम देख लेते हैं, android basically आपके पास mobile में यूज होने वाला operating system है, actually एक platform है, जिसमें आप लोग काफी different languages को यूज करके programming कर सकते हैं, लेकि ज बहुत ज्यादर demand है, market level पे बहुत ज्यादा काम हो रहा है, इस पे, बहुत से students हैं जो इसको सीखना चाहते हैं, काफी ज्यादा PDF आपको internet पे available हैं, tutorials available हैं, लेकिन ज्यादर English में हैं, तो मैंने सोचा है कि इसको उर्दू language में develop करते हैं students के लिए, इंशाला कोई problem नहीं RAM होनी चाहिए, मैं आप लिख देता हूँ, आपके लिए at least 8 GB RAM होनी चाहिए, आपका system जो है, उसको काफी strong होना चाहिए, processing में, so मैं आपको recommend करूंगा कि आप अपने system में SSD जो है वो लगा लें, अगर आप अपने system SSD लगा लेते हैं, तो उससे आपका system काफी ज्यादा quickly आ इंशाला SSD और HARDIS पर भी मैं एक lecture develop करूंगा, दोना में difference आपको बता हूँगा, लेकिन market में यह आपको 3-4 thousand में easily मिल जाएगी, 128 GB, तो वो आपके लिए काफी better रहेगा, and इसके लगा कुछ software से हैं, जो हमें required होंगे Android को use करने के लिए, तो जाते हैं अपने browser पे, मैं आप studio, so हमें Android studio download करना होगा, so मैं यहाँ पे click कर लेता हूँ, and now this one is our button, यह website है, हमारे पास developer.android.com.studio, यहाँ पे आपके सामने green button आ चुका है, Android studio की downloading का, so इसको हम click करेंगे, and आपके लिए जो agreement है, वो आ रहा है, इसको खायर read करने के ज़रूद नहीं है, just इसको check कर ले, and download Android studio for windows, अब यह मेरे लिए download होना शुरूँ होगा, यह कह रहा है, आप कहां पे करना चाहते है, so मैं इसके लिए एक folder बना लेता हूँ, इसमें हम लोग download कर लेंगे इसको, यह होगी एक exe file, और यह थोड़ा सा time लेगा, क्योंकि यह 719 MB का है, आपका internet fast होना चाहिए, मेरा internet काफी fast है, लेकिन आप लोग का थोड़ा सा time लगेगा, मैं वीडियो को थोड़ा सा पास्ट कर देता हूँ, ताकि यह download fully हो जाएता, उसके बाद हम लोग अपनी installation process जो है, वो start कर लेते हैं, Welcome back, software मेरा download होने के करीब आ चुका है, 6 second left है, 5 second after that हम लोग का android studio download हो जाएगा, Okay, download complete हो चुका है, मैं आता हूँ desktop पे, Okay, and we have, this one is a software, यह है आपके पास file android studio की, इसको अब आप लोग नहीं double click करना है, because this one is a executable file, application file है, आप simply double click करने इसके पर, आपके installation procedure जो है, वो start हो जाएगा, Okay, so, यह install होने जा रहा है, इसको yes कर दीजे, Okay, now, कुछ वेज़र स्टेप आ चुका है, इस software के setup का, हम इसको next करते हैं, इसको भी हम लोग next करते हैं, तो इस space आपके system में यह ले लेगा, So, यह default location में install हो रहा है, इसी program files, android, android studio, आप इसको change भी कर सकते हैं, मैं ऐसी रहने दे रहा हूँ, Okay, इस name से यह आएगा, Start menu में, इसको आप install कर लें, आप shortcut भी create कर सकते हैं, या नहीं करना चाहें, As you wish, install, And now, यह extract कर रहा है different files को, तोड़ा सा time लेता है, यह, मेरा system काफी fast है, आपके system में थोड़ा सा शाय टाइम ले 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 गाई है, But, यह procedure थोड़ा सा lengthy है, So, हम देखते हैं इसको, मैं वीडियो थोड़ा सा stop करता हूँ, ताके यह install, यह चले हैं, यह तो quickly ही हो रहा है, So, हम इसको continue रखते हैं, Files काफी ज्यादा है, तोड़ा सा time लेगा, मैं इसको तोड़ा सा pause कर लेता हूँ, ताके वीडियो हमारा लेंटी न जाए, Okay, installation end के गरीब आ चुकी है, So, let's see के यह हमें अभी क्या बताएगा, Okay, so, कह रहा है हमें message complete हो चुका है, हमारा installation, हम next करेंगे, Now our android studio is almost ready, So start android studio, यह check box आपका check होना चाहिए, इसको मैं finish करता हूँ, और यह थोड़ी देर में इसको load करेगा, Okay, so, यह window आ चुकी है, आपके पास, यह आप से कह रहा है, कि अगर आपके android में, आपके computer system में कोई पराना version था उसका, तो आप उसकी setting को भी import कर सकते हैं, मैं भी फिलहाल इसको बिल्कुल initially install करना चाहरा हूँ, start करना चाहरा हूँ, ताकि आप सारे options discuss करना, So, मैं इसको करता हूँ, do not import setting, Okay, Okay, यह भी परानी कुछ directories के बारे में कह रहा है, So, आपको शायद यह message ना आए, आपका first time होगा, मैं इसको delete करते हूँ, क्योंकि मेरे system यह पहले install था, आपका directly इस तरह आएगा, So, यह भी load हो रहा है, Okay, इसने कुछ downloading भी फिर से बताई है, आपको यह भी कुछ background में downloading करेगा, इसलिए आपका internet का on होना जरूरी है, जब आप लोग android studio install करते हैं, Okay, so, हमें आ रहा है welcome android studio screen, आप mobile device के लिए programming कर सकते हैं, आप आजकल smart watches आ रही हैं, उनके लिए कर सकते हैं, tablets के लिए कर सकते हैं, navigation cars के लिए कर सकते हैं, different options हैं, जिसका हमें बताया जा रहा है कि आप इनकी programming कर सकते हैं, next करते हैं, अभी हमें कहरे है कि installation type, आप choose the type of setup you want for android studio, standard भी है, custom भी है, जो beginners हैं उनके लिए standard होके है, recommended for most users लिखावा भी है, तो हम इसी को रहने देते हैं, and next कर देते हैं, आप में कुछ themes के बारे में बताया जा रहा है, यह theme basically आपके editor की theme है, जिदर आप coding करते हैं, वो आपसे कह रहा है कि आप light theme में करना चाहते हैं, या dark theme में, तो आप जो भी prefer करते हैं, आपको जैसे ठीक लगता है, आप उनको use कर सकते हैं, मैं default वाली रहने दे रहा हूं light, next करते हैं, अब यह आपसे कह रहा है, if you want to review or change of any, your installation settings, click previous अभी तक आपने जो जो भी उसको बताया है, आप previous जाके उसको चेक कर सकते हैं, अगर सब कुछ ठीक लगता है तो यह कुछ चीजों को भी आपके लिए download करेगा, so मैं finish करता हूं, so कुछ downloading शुरू हो गई है, इसमें आपके लिए अभी कुछ files को download करेगा, मैंने आपके लिए इंटरनेट required है, इसलिए इसको आपने as it is ही रखना है, यह काफी lengthy procedure है, इसको आपने थोड़े देर रखना होगा ऐसी तरह, कोशिश करें कि यह सारा files को download कर ले, ताकि आपको कोई errors ना आए, इसको मैं stop करता हूं, excellent procedure, थोड़े देर में मैं आपसे फिर मिलता हूं, during installation अभी एक message आया था, उसको आपने simply yes करना है, and after that आपकी जो downloading procedure है, components की, वो successfully हो जाएगा, after that आपने इस button के उपर click करना है, finish, and now आपका Android Studio जो है वो आपके सामने present कर दिया गया है, तो हमारी जो course online थी उसमें यह था simply के Android के बारे में थोड़ी से introduction था, and उसकी जो software से, इसको हम लोगों ने देखा, and इसकी download link की and installation, installation complete हो गई है, अभी आप से कह रहा है के welcome to Android Studio, and now you can create a new project on your Android, so मैं आपके सामने भी कुछ procedure start कर देता हूँ, how to create a new Android project, simply click करना है आपने इस button के उपर, and you will get this screen, now what is this, what does mean by this screen, यहां पे आपको different options दिये जा रहे है, first of all वो आप से कह रहे है, choose your project, अब किस किसम का project create करना चाह रहे है, you can create project for phone and tablets in Android, आप VR OS के लिए भी कर सकते हैं, televisions के लिए कर सकते हैं, Android car systems के लिए भी कर सकते हैं, and lots of other things भी आपके पास available है, यहां पे कुछ कह रहा है कि empty activity, now यहां पे एक word आप देख रहे हैं, like add no activity, basic activity, empty activity, bottom navigation activity, and lots of other options भी हमारे पास है, activity कहते हैं, mobile में आपके application का जो screen है, आप उसको कह सकते हैं activity, यानि आप जब अपने application develop करेंगे, तो उसका कोई न कोई screen होगा आपके सामने, that is called basically activity in android, so वो आपसे बैसिकल यही पूछ रहा है, कि आप किस type की activity को लेना चाहते हैं, ना चुक्कि हम लोग initial setup पे हैं बिलकुल, तो हम लोग इस वले option को यूज़ करेंगे, empty activity, इससे यह होगा कि android जो है, बहुत सा code develop कर देगा आपके लिए, so हम लोग जो के बिलकुल initial पे हैं, तो हम लोग empty activity करेंगे कि हमें कोई भी code required नहीं है, मैं empty भी ले लूँ, इसके बावजूद भी वो कुछ code लेकर आएगा, वो उसका default setup है, वो हम समझेंगे, so मैं empty activity भी क्लिक करता हूँ, and next को क्लिक करें, now वहाँ से कह रहा है, okay give me the name of your project, यहाँ पे लिखा है my application, तो मैं यहाँ पे कोई लेता हूँ, let's suppose, यहाँ मैंने लिख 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 लिख, after that we have package name, package क्या है basically, android में कफी important है package, basically आपका जो android operating system है, उसका जो last में हमारा procedure होता है, वो यह है कि हम अपने application को, यह हम अपने app को Google पे load कर दें, जो कि आप में नाम सुना होगा play store, तो play store पे चुके आपके application के लिख लिख भी different applications होंगी, तो Google कहता है कि हर एक application को uniquely differentiate करने के लिए आपने package name प्रोवाइड करना होगा, तो package name बहुत important है, आप लोगों ने इसको uniquely रखना है और यह होता है reverse order में like com.example.first project, अब इसका क्या मतलब है, आपने website में देखा होगा लिखा होगा एकसर हम लिखते हैं, www.yahoo.com, google.com, facebook.com, तो com जो होता है उसमें last पे होता है, यहां पे जो com है वो first में है, इसके बाद आप लोगों का यहां पे होना चाहिए, कोई भी name, uniquely name and finally आपके project का name हो सकते हैं, initial level पे आपको भी इसकी जरूरत नहीं है, क्योंकि हम लोग अभी Google Play Store पे लोड नहीं कर रहें, आगे मैं आपको procedure बताऊंगा, फिलाल आप इसको ऐसे ही रहने दे सकते हैं, next step आपके पास save location, आप अपने android के जो भी project में files बनेंगी, कि आप उसको कहां पे save करना चाहरें, यहां पे लिखाव है c, users, ok, android student, आपके कोई और location लिखी होगी, आप लोग इसको कहीं पर भी save कर सकते हैं, मैं default location पे ही कर रहा हूं, आप इसको कहीं पर भी load कर सकते हैं, save कर सकते हैं, next step आप से कह रहा है कि language, आप किस language में इसको develop करना चाहते हैं, यहां पे majorly two languages है, kotlin and java, हम चुके java कई students पहले पढ़ चुके हैं, तो हम लोग इसी पर काम करेंगे, आगे मैं kotlin के भी lectures develop करूंगा, सो मैं अभी java को click कर रहा हूं, next step आप से कह रहा है कि कि आप minimum API level क्या लेना चाहते हैं, now API means application programming interface, यह जो है basically आपके सामने हैं, अप लिखा रहा है Android 4.0.3 ice cream sandwich, आपकी application जो है, वो minimum किस operating system पे Android के चल सकती है, इसके बारे में बूचा जा रहा है, जैसे शुरू में आई थे Android Oreo था, sorry Android clear था, फ्रोयो था, gingerbread था, cream sandwich आया था, kitkat था, बहुत से थे, तो कह रहा है कि minimum कितने पे चलाना चाहते हैं, क्योंकि बहुत से mobile होंगे आपके पास जिसमें आपका Android operating system updated नहीं होगा, तो उस case में आपको, आपकी application उस पर भी run करनी पड़ेगी, अब यहां लिखाव है 4.0.3, तो यहां पे लिखाव आ रहा है, your application will run on approximately 100% of devices, अगर यहां से मैं कोई latest वाला ले लेता हूँ, like Oreo, Pi, Q, 10.0, तो आप देखेंगे कि आपसे message में आ रहा है कि your application will run on less than 1% devices, जो कि बहुत ही limited हो जाएगा, आपकी application बहुत कम mobile हों पे चलेगी, इसलिए कोशिश करते हैं हम लोग, कि इसको हम लोग वही रहने दे, ice cream sandwiches, okay, next करते हैं, okay, finish है, now, click करते है on finish, अब यह आपके लिए आपका project जो है, वो load करेगा, इसमें काफी files आएंगी, काफी कुछ develop होगा, कुछ files download होना शुरू हो रही है, syncing हो रही है, यहाँ पे आपके पास कुछ left side पे जो आपको नजर आ रहा है, this one is your project explorer, जिसमें आपके पास two items हैं, like first project, that was the name of our project, and second है आपके पास gradle scripts, यह सारे चीज़ हम लोग इंशालला discussion start करेंगे इन पे, अभी जब तक आपका यह बटन जो आप देख रहे हैं, run वला, यह जब तक active नहीं हो जाता, तब तक आपने इसको कुछ भी नहीं करना यह आपके लिए इंटरनेट के तुरू कुछ चीज़ें download करेगा, as it is, इसको छोड़ देंगे भी लिखावाए download, कुछ services हैं, वो भी आपके लिए download हो रहे हैं, gradle के बारे में लिखावाए, gradle basically आपके पास एक ऐसा टूल है, जो के आपके लिए android में apk file बनाता है, android package file, जैसे windows में आपके पास exe files होती है, इस तरह android में आपके पास apk files होती है, एक ऐसी file जिसमें सारा code एक जंगा पे आएगा, सारी files एक जंगा पे आएंगी और वो finally scabel हो जाएगी, कि आप उसको run कर सकेंगे, तो यह basically वो tool download हो रहा है, this one is your gradle script, यह finally आपके project की apk file बनाने के लिए use होता है, इसमें भी थोड़ा सा time लगेगा, मैं इसको तुरा सा post कर देता हूँ, आपने इसको as it is ही छोड़ना है, क्योंकि इसके बीचे required है internet, यहां पे बता रहा है आपको कुछ ticks हो रहे हैं, कुछ message आ रहे हैं इनको simply allow करें, जैसे अच्छा है, एक message आगे हमने इसको allow कर दिये, मेरा internet fast ऐसलिए मैं जर असा रह नहीं देता हूँ ताकि आपके सामने सारे options हो जाएं, क्योंकि students को काफी problem आदी है installation की time, तो इंशालला नहीं आए कि अभी जो आप procedure देखेंगे, अगर आई तो मैं आपको each and every step के बारे में बताऊंगा, अभी configure building कर रहा है, जो जो options ने download कर लिए इंपर टिक कर रहा है, कोई भी problem होगी, कोई error आएगा तो उस पर आपको cross लिखवाएगा, उसको फिर हम लोग बाद में solve करेंगे, सब टाइम आपके internet होता भी है, यह कुछ files डाउंलोड नहीं कर पाता, तो उसको हम लोग बाद में भी download कर सकते हैं, फर्स टाइम लेता है, लेकिन हमने वेट करना होगा, जब तक हमारा this button यह active ना हो जाए, this is actually a play button or run button, shift plus f10, so I think मुझे फ्राइम पास्ट करना पड़ेगा वीडियो, क्योंकि यह time थोड़ा सा ले रहे, actually मुझे issue नहीं है लेकिन आपका वीडियो जो है वो तुरा सा lengthy हो जाएगा, तो मैं तुरा सा स्टॉप कर लेता हूँ इसको, okay जी welcome back, installation से फ़रा का procedure हो चुका है, downloading सारी complete हो चुकी है और आप देख रहे हैं कि मैंने कोई भी कुछ पीनिंग किया, सिर्फ मैंने इसको as it is थोड़ी दर छोड़ी रखा है, and four five minutes में इसने मेरी सारी surface की downloading कर दी है, and इसने जो हमारे पास जो भी required files थी वो download कर दी है, and सारे ticks आप देख रहे हैं, सारे ticks आ चुके हैं, and finally हमारा जो green button है वो भी active हो चुका है, आपने इसको as it is ही करना है, मेरे इस tutorial को step by step follow कर लें, each and every step में आपके सामने mention कर दिया है, इंशाला आपको कोई problem नहीं होगी, in case अगर कोई error आता है, तो currently इस error की picture ले लें, और मुझे comments में put करते हैं, मैं आपको वह सारा वहीं पर guide कर दूँगा, this one was our first lecture of android, इंशाला next lecture में इसकी series हम लोग develop करते हैं, आपको android के installation से related काफी videos इंटरनेट पर YouTube पर मिल जाएंगे, मेरा भी वीडियो वैसे ही है जैसे और बाकी भी हैं, लेकिंशाला मैं आपके साथ ऐसी tricks शेयर करूँगा आगे जितने भी अमरे lectures बनेंगे, each and everything जो कि आप यहां पे coding में देख रहे हैं, मैंने आपके साथ each and every step discuss करना है, हर चीज़ आपको clearly guide करूँगा, थोड़ा सा time लगेगा लेकिन मैं चाहता हूँ आप fully detail में android को cover करने, thank you, जो भी problem होगा इंशाला हम लो comments में discuss कर लेंगे,